हेलो दोस्तों, मैं Dr.koshal yadav फिर से आपका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पे। आई होप आप सभी अच्छे होंगे। और आज मैं कोई लेक्चर डिस्कस नहीं कर रहा हूं, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप इंटर्नशिप के बाद क्या कर सकते हैं। बहुत सारे रास्ते हैं इंटर्नशिप में, क्योंकि जब हम लोग फाइनल ईयर में होते हैं और जब हम इंटर्नशिप में आते हैं तो बहुत सारे दिमाग में कन्फ्यूजन्स होते हैं, तो हम करें तो करें क्या, practice करें या नीट mds की तैयारी करें। आप जानते होंगे बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये क्वेश्चंस आते होंगे, या फिर कोर्सेज कर लें या हम लोग नीट mds की तैयारी करें, रैंक कैसे आएगा, तो बहुत सारी कन्फ्यूजन्स चलती रहती है। तो मैं ये बोलना चाहता हूँ कि अगर आप नीट mds की तैयारी कर रहे हो तो वेल एंड गुड, आप तैयारी करो, आप चाहे कोचिंग ले रहे हो या सेल्फ स्टडी कर रहे हो, आप करो, जितना आपका बेस्ट है आप 100% दो और बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करो, new new questions paper solve करो, तो उससे क्या होता है आपको हेल्प मिलेगा। और ये तो आपका नीट mds है, बट अगर जो लोग नीट mds नहीं करना चाहते, बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं जो नीट mds नहीं करना चाहते हैं, बिकॉज क्या होता है कि अगर आप नीट mds कर रहे हो तो दो चीज़ की बात आपको ध्यान में ये रखनी है कि अगर आप नीट mds कर रहे हो, अगर आपका गवर्नमेंट, अ, सीट निकल गया तो वेल एंड गुड, आपका ज़्यादा पैसा नहीं लगेगा और आप नीट mds आपका हो जाएगा। बट अगर नीट mds गवर्नमेंट सीट नहीं निकला तो आपके पास पैसा होना चाहिए, उतना पैसा होना चाहिए so that, uh, you will get management quota और आप, uh, अपना mds कंप्लीट कर सकते हो। तो कंफ्यूजन यहाँ पे आती है कि सब लोगों के पास इतने पैसे नहीं होते कि वो mds कर सके, या बहुत सारे लोगों का नीट mds एग्ज़ाम नहीं निकलता है। तो और इस फ्रस्ट्रेशन में आके बच्चे क्या करते हैं, एग्ज़ाम की तैयारी करना शुरू कर देते हैं, फिर नहीं निकलता, फिर फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, फिर सोचते हैं आप क्या करें। तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, बहुत सारे रास्ते हैं ज़िंदगी में कमाने के लिए। एक, अ, सिर्फ, अ, यही तरीका नहीं है कि आप नीट mds कर रहे हो तो और आप, अ, कमाओगे, बहुत सारे रास्ते हैं। आप BDS करके भी एक अच्छा, अ, जॉब पा सकते हो, एक अच्छा अपना सेटअप कर सकते हो। बट और कुछ लोग होते हैं कि सोचते हैं जैसे इंटर्नशिप में अभी आप हो तो हम practice करेंगे, बाहर जाके practice करेंगे, वो भी सही चीज़ है, वो भी आप जाके practice कर रहे हो बाहर, अ, पार्ट टाइम, अ, आप जॉब भी कर रहे हो तो वहाँ पे एक्सपीरियंस मिलेगा। पर यहाँ पे कंफ्यूजन आ जाता है कि अगर आप practice कर रहे हो और तो clinic कब खोला जाए। कुछ कुछ, अ, स्टूडेंट्स क्या करते हैं, इंटर्नशिप जैसे ही कंप्लीट हुआ वो जल्दी में, अ, अ, clinic खोल देते हैं। वहाँ पे दो कंडीशंस होते हैं, या तो आपके पास पैसा है तो आप clinic में तुरंत जाके खोल रहे हो, और अगर आप, अगर आपके पास पैसा नहीं है तो आप क्या करोगे, आप जाके practice करोगे।
आपको सैलरी कम पैसे पे आप जाके काम करोगे, practice करोगे, अपना एक्सपीरियंस लोगे, उसके बाद clinic खोलोगे जब आपके पास पैसे हो जाएंगे। तो यहाँ पे कंडीशन आता है। बट मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि पहले अगर आप practice करते हो कहीं पे या इंटर्नशिप में practice कर रहे हो, आपकी अगर practice अच्छी है, पोस्टिंग्स अच्छे जा रहे हैं, तो आप clinic खोल सकते हो एकदम से, अगर आपको कॉन्फिडेंट है कि आप कर सकते हो पेशेंट। अगर आपको कॉन्फिडेंट नहीं है, मान लो अगर आपको कॉन्फिडेंट नहीं है, तो आप मैं, मैं यही सजेस्ट करूँगा कि आप clinic इतनी जल्दी ना खोलें, पहले practice कर लें। पहले practice अपना जो भी क्लिनिकल प्रोसीजर है, रूट कनाल ट्रीटमेंट है, एक्सट्रैक्शन है, मैं BDS लेवल पे बात कर रहा हूँ, अगर BDS में आप इंटर्नशिप कर रहे हो तो आप पहले अच्छे से practice कर लो, उसके बाद clinic करो। क्योंकि क्या होगा ना, अगर आप clinic खोल रहे हो कहीं पे, अगर आपके पेशेंट आएंगे और आप अगर प्रोसीजर सही नहीं कर पाओगे तो पेशेंट बिगड़ जाएंगे, पेशेंट कटने लग जाएंगे। Because clinic में क्या होता है कि जितने आप पेशेंट को ठीक करोगे वो और पेशेंट आपके आते जाएंगे, आते जाएंगे। बट क्या होता है कि अगर आप ढंग से नहीं कर रहे प्रोसीजर, प्रॉपरली टूथ नहीं निकाल रहे, प्रॉब्लम्स हो रही है पेशेंट को, तो वो क्या होगा ना कि फिर आपके पेशेंट कटेंगे, तो क्या होगा, ये ना clinic का नाम भी खराब होगा आपका। तो मैं ये सजेस्ट कर रहा हूँ कि पहले आप इतना हरी ना करें, इतना जल्दीबाजी ना करें, पहले practice कर लें, उसके बाद clinic खोलें। और अगर आपकी practice अच्छी है, अगर आप इंटर्नशिप में बहुत अच्छा practice कर चुके हैं, तो आप डायरेक्ट clinic भी खोल सकते हैं, नो डाउट। आप अगर कॉन्फिडेंट हैं तो आप खोल सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, और आपके पास मनी है। अब यहाँ पे ये डाउट आता है कि BDS में हमने इतना पैसा लगा दिया, अगर प्राइवेट कॉलेज से आप कर रहे हो और आपने आपका बहुत पैसा ऑलरेडी इन्वेस्ट हो चुका है उसमें, और आप चाह रहे हो कि यार अब और पैसे लगेंगे clinic खोलने के लिए, तो अब वो कहाँ से आए, तो it's better आप पहले कहीं clinic पे काम करें, पैसा थोड़ा अर्न करें, जोड़े पैसा, उसके बाद clinic करें। अगर आप चाहते हैं कि पॉश एरिया में खोलने के लिए, आप चाहते हैं एक मिडिल क्लास एरिया में खोलने के लिए, तो आप ये डिपेंड करता है आप पे कि आप कैसा खोलना चाहते हो, ठीक है ना। और चलना ना चलना clinic, it all depends on guys you, आप कैसे परफॉर्म कर रहे हो, आपका कैसा जगह पे है, ये भी मैटर करता है। और दूसरी बात ये है कि आप कितना कंटिन्यूस रहते हो, कंसिस्टेंसी कितनी है आपकी, क्योंकि clinic क्या होता है, बहुत सारे स्टूडेंट्स clinic खोलते हैं तो उस टाइम पे क्या होता है, पेशेंस लेवल खोने लगता है कि पेशेंट नहीं आ रहे, अब क्या करें, पेशेंट नहीं आ रहे, अब कैसे होगा, क्या होगा, इतना पैसा लगा दिया। तो गाइज ऐसा नहीं है, थोड़ा सब्र रखने की ज़रूरत है, पेशेंस रखने की ज़रूरत है। पेशेंट आएंगे, आप प्रोसीजर अच्छे से करो, एक पेशेंट से दो पेशेंट होता है, दो पेशेंट से तीन होता है, चार होता है, ऐसे ही बढ़ते रहते हैं, ये फ्लो यही ऐसे ही चलता है कोई भी clinic. और अगर आप मान लो इंटर्नशिप के बाद अगर आप जेआर के लिए अप्लाई करते हो, जूनियर रेसिडेंट्स होता है, बहुत सारे हॉस्पिटल्स ये लेते हैं, आप वहाँ भी कर सकते हो। ये वन एक साल का कॉन्ट्रेक्चुअल होता है, आप वहाँ भी अच्छी सैलरी मिलती है, आप वहाँ भी जाके अपना practice कर सकते हो, हाथ साफ कर सकते हो वहाँ भी। तो ये ऐसा नहीं है कि एक ही रास्ते हैं। अगर मान लो बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं, बोलते हैं कि सर mds तो हमारा निकला नहीं, अब क्या होगा। ऐसा नहीं है। मैं टू बी वेरी फ्रैंकली मैं बताऊं, अगर mds नहीं निकला तो ज़िंदगी ख़त्म नहीं होगी। तो ये मत सोचो कि mds नहीं निकला तो मेरी ज़िंदगी ख़त्म होगी, मैं क्या करूँगा, ऐसा कुछ नहीं है। बहुत सारे रास्ते हैं, आप अ, अपना clinic खोल सकते हैं। अगर कोई प्रोसीजर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप mds स्टूडेंट्स को बुला के आप अपना ट्रीटमेंट करवा सकते हैं। तो ये भी एक तरीका है, एक दूसरे से ही हम सीखते हैं। तो यही है, ज़्यादा डिसअपॉइंट नहीं होना है कि अब नहीं हो रहा। और दूसरी बात, एक कन्फ्यूजन और आती है कि जब आप इंटर्नशिप में होते हो तो सोचते हो कि अब हमारा होगा क्या, पेशेंट आएंगे, हमने लाइन गलत चूज़ कर लिया डेंटल। तो ऐसा नहीं है। मैं बता दूं आपको, जो डेंटल हम जो हमारा लाइन है, ये जो हमारा डेंटल का जो लाइन है, ये अ, अब और एडवांस होते जा रहा है। अब हर घर में आप देख लो, हर घर में किसी को दांत की प्रॉब्लम्स होती ही होती है। तो ये कभी मत सोचो कि हमने जो लाइन चूज़ किया है वो ग- बहुत ही गलत चूज़ किया है, हम कौन से प्रोफेशन में आ गए, ये चल नहीं रहा, एमबीबीएस वाला ज़्यादा कर रहा है, हमारा कम कर रहा है। तो ये सब नेगेटिविटी थॉट्स नहीं लाना है दिमाग में। अब करना है, हर एक घर में दांत की प्रॉब्लम्स होती है, आप practice करके तो देखो, आप ढंग से practice करो, आप कंसिस्टेंट रहो, पेशेंस रखो, अपने आप आपके पास पेशेंट आएंगे, अपने आप आपकी practice एनहेंस होगी, फिर तब जाके आप आगे ऐसे बढ़ सकते हो। और अगर मान लो आपका mds नहीं हुआ, मान लो, तो बहुत सारे courses हैं, आप courses कर सकते हो, इम्प्लांट के courses हैं, पेरियो के courses हैं, ऑर्थो के courses हैं, आप उनको करके practice कर सकते हो। तो it's not necessary कि आप mds नहीं निकला तो अब तो सब खत्म हो गया, अब तो हमारा mds नहीं निकला, अब क्या होगा, ऐसा कुछ नहीं है। आप mds करते हो वेल एंड गुड, नहीं करते हो तो भी अच्छा है, ऐसा कुछ नहीं है। तो ये चीज़ें नहीं सोचनी है, माइंड में ये सब नेगेटिविटी नहीं लानी है, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट्स के पास अपॉर्चुनिटी होती है फॉरेन कंट्री जाने की, वो बाहर के एग्जाम्स होते हैं, वहाँ पे आप निकाल सकते हैं फॉरेन कंट्री में, आप वहाँ जाके कर सकते हैं, वहाँ का पीआर मिल जाता है, परमानेंट रेसिडेंट मिल जाता है वहाँ पे, तो वहाँ भी आप कर सकते हैं। बट जिसको अपॉर्चुनिटी है वो वो कर सकता है। अगर मान लीजिए आपको इंडिया में सेटल होना है तो आप वो ऑप्शन छोड़ ही दीजिए, आप फिर अपना clinic open करिए। अब बात आती है यहाँ पे, बहुत सारे स्टूडेंट्स मेरे से पूछते हैं, मैं यही सजेस्ट करता हूँ, बहुत सारे पूछते हैं कि सर डेंटल में तो सेटअप करने में बहुत पैसा लगता है, ये लगता है। अरे आपको अगर पैसे इतने नहीं है, आप छोटा सेटअप डालो, स्मॉल सेटअप डालो, practice करो, धीरे धीरे आपके पास पैसे आएंगे तो आप अच्छे अच्छे जगह भी आप डाल सकते हो। तो ऐसा नहीं करना है, अगर आपके पास पैसा है तो आप अच्छे जगह डालो। It all depends on you और the situation what you are going through.
तो वो डिपेंड करता है। बाकी हमारा लाइन अच्छा है, डिसअपॉइंट नहीं होना है, आप practice करते रहिए, पढ़ते रहिए। अगर आप नीट की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें भी कंसिस्टेंट रहिए, रेगुलर पढ़िए, रेगुलर रिवीजन करिए, उसके बाद आप कॉन्फिडेंट रहिए। ये नहीं सोचना कि निकलेगा कि नहीं निकलेगा, ये तो बिल्कुल नहीं सोचना है कि निकलेगा कि नहीं निकलेगा। ऑफकोर्स वो तो बात की बात है, आप पहले मेहनत करो, पढ़ाई करो, उसके बाद देखा जाएगा जो होगा। निकलेगा तो वेल एंड गुड, नहीं निकलेगा तो भी अच्छा। तो गाइज मेरा आज का वीडियो यही था आपको समझाना। बहुत सारे स्टूडेंट्स परेशान हो जाते हैं, यार अब इंटर्नशिप के बाद करे तो करे क्या, आ, कोई सोचते हैं कि क्या होगा नहीं होगा, कैसे होगा, क्लिनिकल practice कैसे करेंगे, इस यहाँ इसके clinic में जा रहे हैं, इतना कम पैसा दे रहा है ये। आप वो सब मत सोचो, आप बस अपना practice पे ध्यान दो, बाकी सब कुछ अच्छा होगा, ठीक है ना। तो thank you so much guys, आप ऐसे।